हाई गाईज, आज की फिल्म की कहानी हम देखेंगे कैसे पास दोष शेक्तान यादी की डैविल के घर में फंज जाते हैं और क्या अब वो जिन्दा बाहर आपाएंगे, मुवी की स्टोरी बहुत ही अच्छी है, I hope so कि आपको पसंद आए, मुवी का नाम है था केविन इन द वोट्स, दोस्तों मुवी की स्टार्टिंग में हम दो वैग्यानिकों को देखते हैं जिनका नम सिटर सन और हैं, ये दोनों लोग आपस में किसी साइलेंट मिशन की तयारी कर रहे होते हैं, उनकी बात्चीत से ये समझाता है कि उनके द्वारा ये मिशन दुनिया के कई द मिशन को पूरा करने का प्लान करते हैं, नेक्स सीन में हम पाच फ्रेंट को देखते हैं, जिन में दो लड़किया होती हैं, जिनका नाम डैना और जुलस होता है, लड़कों में एक जुलस का बॉइफ्रेंड होता है, जिसका नाम कर्ड है, उनमें से एक जुलस के बॉइफ रख रहा था वो किसी को कॉल करके बताता है कि घर खाली हो चुका है और सब कुछ सही टाइम पर चल रहा है आगे हम देखते हैं कि वो सभी एक पैट्रोल पंपर रुखते हैं होल्डन पैट्रोल पंप के अंदर जाता है जहां उसे एक भूड़ा आदमी मिलता है वो बुढ़ा उन सभी से बहुत ही बत्तिमीजे से बात करता है और उनकी गाड़ी में पैट्रोल भी नहीं डालता है सभी फ्रेंड्स बुढ़े से वोड एरिया का रास्ता पूसते हैं लेकिन वो ने कुछ नहीं बताता है वोड एरिया में जाने और आने का रास्ता एक रास्ता होता है जो कि एक टरनल के अंदर से गुचरता है जब वो लोग टनल के अंदर जा रहे होते हैं तब ही हमें उनके पीछे एक छील उर्तियोई दिखाई देती है वो छील किसी अद्रश्ट दिवार से टकराकर मर जाती है यह आपको आगे पता चलेगा ऐसा क्यों हुआ वो सभी लोग कैबिन तक पहुंसते हैं कैबिन में पहुंचकर वो सभी अपने अपने रूम्स में चले जाते हैं होल्डर जब अपने रूम में जाता है तो उसे एक बहुत ही डराबनी पेंटिंग दिखाई देती है वो उस painting को हटा कर side में रख देता है तब ही वो देखता है कि उस painting के पीछे एक पारदर सी mirror लगा होता है जिसकी दूसरी तरफ Dana खड़ी होती है Dana को holder दिखाई नहीं देता उसे सिर्फ mirror दिखाई देता है वो mirror के सामने अपने कपड़े change करने लगती है holder Dana के पास जाता है और उसे इस mirror के बारे में बताता है इसके बाद सभी दोस्ति खटा होते हैं और इस mirror को देखते हैं Dana holder के साथ room change कर लेती है इसके बाद Dana को mirror से holder कपड़े change करते हुए दिखाई देता है Dana painting को ठाकर वापस उसी जगे लगा देती है painting water आप नहीं होती है इसलिए वो उस painting को कपड़े से ठाक देती है आगे हम देखते हैं कि इस पूरे wood area और cabin में हर जगे पर camera लगे होते हैं और इस पूरे area को टेक्निकली डूप से Henry ने control कर रखा था ये दोनों वही वैग्यानिक होते हैं जो movie की starting में हमें दिखाये जाते हैं तभी citizen के पास एक call आता है ये call उस पेट्रोल पॉम वाली आदमी का होता है वो कहता है कि उसने अपना काम कर दिया है और उनकी गारी में बिना पेट्रोल भरे ही उन्हें वहाँ से बोडेरिया में भेज़ दिया है और वो सभी अब अपनी मौत के बहुत करीब है अकली सीन में हम देखते हैं कि वो सभी friend एक छील में नहाते हुए enjoy करते हैं आगे हम वैज्यानिकों के base camp को देखते हैं जहां पर बहुत से साइंटिस्स रिकटा होते हैं वो सभी लोग पैट यानि कि सट्टा लगाते हैं कि कौन सा monster उन सभी friends को मारेगा दूसी तरफ वो सभी friend प्रोथ और डियर के लिए लगते हैं रूम में दिवार पर एक wolf का सरलटका होता है तभी मार्टी जूस को डियर देता है कि तुम्हें उस wolf के साथ make out करना पड़ेगा मार्टी वुल्फ को किस करती है तभी अचानक से रूम में एक दरवाजा खुलता है जो की basement का होता है सभी friend एकदम से डर जाते हैं जूस डैना को डियर देती है कि पहले वो basement के अंदर जाए इसके बाद सभी लोग basement के अंदर जाते हैं और वहां पर इचीजों को उठाकर देखने लगते हैं मार्टी सभी से basement के पहाराने को कहता है लेकिन सब उसकी बात को अंसुनी कर देते हैं वहां पर डैना को एक डैरी मिलती जो की एना नम की लड़की ने 1903 में लेखी होती है एना ने उस डैरी में लिखा था कि मेरे पिता ने मुझपे और मेरी माँ पर बहुत टोर्चर किया है जिसकी वज़े से एना का एक हांद कर जाता है और उसके पिता ने उसकी माँ को मार डाला डायरी में ये भी लिखा होता है कि अगर कोई उस डायरी में लिखे हुए मंत्रों को पढ़ेगा तो उसकी फैमली फिर से जिन्ता हो जाएगी और डायरी परनेonie'lle, के सब्सेरे के मार डालेगी मार टीन थी सबसे बहुत डर जाता है वो उन लोगों से डायरी के मंत्रों को पढ़ने से मना करता है ले Seems सबी लोग इस डायरी को मजाक में लेते हैं डेनाउस डायरी पर लिखे मंद्र को पढ़ती है, तब ही एनाउस की फैमिली बोड एरिया के जंगलों में जमीन के अंदर से उठकर खड़े हो जाते हैं, और जॉम्बीज की तरह चलते हुए बेस्मेंट की और आने लगते हैं, दूसरी तरफ साइंटिस्ट के बेस्मेंट म इस बेट का विनर मेंटिनेंस टीम को घोसित किया जाता है, क्योंकि मेंटिनेंस टीम ने जॉम्बीज पर बैट लगाई होती है, यहां पर हम एक बोड देखते हैं, जिसमें बहुत से मॉंस्टर के नाम लिखे होते हैं, इसे हमें पता चलता है कि बेस्मेंट में और भी च पर वापस आजाती है, जहां मार्टी डैना से कहता है कि मुझे लगता है कुछ नो गलत होने वाला है, जोल्स और कर्ड केविन से वाहर भूट एरिया में जाते हैं, वहां जाकर वो टपाटप करते हैं, दोनों साइंटिस्ट कैमरे में उन दोनों की सीम को देख रहे होते ह कर्ड जोन बी शेंटिस्ट वाइट करता है, वह जौमिस कर्ठ को भाइल कर देता है, एक दम से वहां बहुत से जौमिस आजाते हैं, और वह जुल्स को पुछी तरहे मार डालते हैं। जैसे ही वोलट की मरती है तब ही एक साइंटिस्ट एक चेंज ओवर जैसे हत्ते को नीचे करता है जिससे की जुल्स का खुन एक दीवार पर बनी हुमनाकरती के अंदर भरने लगता है कर्ड भागता हुआ केबिन के अंदर आता है और सभी को जंगल में हुए हाथ से की बारी में बताता है कि कैसे जुल्स को मार डाला कड सभी से कहता है हमें जल्दी से यहां से भाग जाना चाहिए नहीं तो जॉम्मीस हम सब को मार देंगे तब ही एक जॉम्मीस उनके दर्वाजी का केट बजाता है मार्टी डैना से दर्वाजा खूलने को मना करता है लेकिन डैना दर्वाजा खूल देती है और उसके सामने एक जॉम्मीस खड़ा होता है जिसके हाथ में जुल्त का कटा हुआ सर होता है जॉंबिस जुल्द का सर डैना के हाथों में फेकता है जॉंबिस के घर में गुसने से पहले इमार्टी और होल्डन दर्वासे को बंद कर देते हैं कर्ड यहां से बाहर निकलने का प्लान बनाने की सोचता है वो सभी से कहता है हम ऐसे कोई प्लान नहीं बना लेते तब तक हमें घर के अंदर एक खिड़के और दर्वासे को अच्छे से बंद रखना पड़ेगा और हम सभी एक हाल में ही रहेंगे इधर दोनों साइंटिस्ट कर्ड का प्लान सुनकर टेंशन में आ जाते हैं इसके बाद वो रूम को अच्छे से चेक करता है तब ही उसे रूम में माइक भी मिलता है वो सब को समझ जाता है तब ही विंडो से हाट डालकर जॉमीज उसे बाहर खीश लेता है और जंगल में लेजा कर कहीं गायब हो जाता है फिर हम देते हैं कि मार्टी का खून में डिवार में उसमानों आकरती में भरने लगता है दूसरी दरफ डेना एक जॉमीज को मार देती है और अब सिर्फ तीन लोगी जितना बचे थे डेना कर्ड और होल्डन वो सभी अपनी जान बचा कर भागने के लिए गाड़ी में चाकर बैठ जाते हैं इसके बाद हमें जापान वाला प्रोजेक्ट दिखाया जाता है जिसमें स्कूल के बच्चे मिलकर उस चड़ल को चला देते हैं और उसे जलाकर मेढ़क बना देते हैं और जापान वाला मिंसन पूरी तरह से फेल हो जाता है, साथ ही साथ उनके द्वारा और भी देशों में जो प्रोजेक्ट पर काम किया जा रहा था, सभी फेल हो गए थे, अब उनकी एक ही उमीद बची होती है, अमेरिका वाला प्रोजेक्ट जो कि उन फ्रेंड्स पर किया ज जाता है, करड के माइड में एक आइडिया आता है, वो सभी से कहता है कि वो अपनी बाइक से खाई के उस पार जम करेगा, और यहां से निकल कर जल्दी ही पुलिस और हत्यारों के साथ वापस आएगा, तब तक तुम दोनों लोग यहीं पर चुपर सर्वाइब करो, करड अपनी वाइक से जैसे ही उस खाई के दूसरी तरब जम करता है, वो उस अदर्श दिवार से टकरा कर खाई में किर कर मर जाता है, करड के माइने के बाद आप सिर्फ डैना और होल्दन ही जिन्दा बसते हैं, वो दोनों गाड़ी लेकर वहां से दूसरे रास्ते को तलासने के लिए निकल पड़ते हैं, गाड़ी में पीछे की सीट पर एक जॉंबी बैठा होता है, वो जॉंबी होल्दन के कली के आरप पर एक रॉट को उसे लेता है, जिससे की गाड़ी डिस्वैलन्स हो जाती है, और जाकर एक जील में जिज जाती है, डैना जॉंबी से अपनी क्यों जान मिचाकर जील के बहार निकलती है, तभा एक और जॉंबी आ जाता है, वो 건 जॉंबी Ugh डैना को माने ही वाला होता है, तभी वहां मार्टी आ जाता है, और दैना की जान बचा लेता है. दूसी तरफ साइंटिस के बेसमेंट में उनकी पार्टी चल रही होती है, उ पिर भी यह जॉंबिस अभी भी चिंदा है मॉर्टी डैना को बताता है कि इस पूरे वोड एडिया को कैमरा और माइक के साथ पूरी तरह टेक्निकल कंट्रोल किया हुआ है और उन सब पर नजर रखी जा रही है और इन जॉंबिस को लिफ्ट के जरियों उपर भेजा गया है जो कि उस केविण के बेस्मेंट में मौझित थी सिटरसन को ये बात पता चल जाती है कि अभी डैना और मौर्टी जिंदा है और वो उनके बेस्मेंट तक आ चुके हैं वो सेक्यॉरिटी गाट को इन्हें मारने के लिए बेशता है मार्टी और डैना मिलकर उस कार्ट को मार देते हैं और वहां से बाहर निकल कर आ जाते हैं बाहर आकर वो एक एलाउस्मेंट सुनते हैं कि इंसानियत को बचाने के लिए तुम्हें खुद की कुरवानी देनी होगी दोनों बहुत डर जाते हैं और एक डिम में चिप जाते हैं जिस रूम में वो चिपते हैं वो रूम पूरे बेसमेंट का कंट्रोल रूम होता है जहां पर लिफ्ट के अंदर मौजूद सभी मॉंस्टर को कंट्रोल किया जाता है मार्टी और डेना को पकड़ने के लिए बेस कैम की पूरी फौजा त्यारों के साथ भार खड़ी हो जाती है अपनी जान बचाने के लिए डेना एक बटन को दवा देती है और सभी लिफ्ट के दर्वा से खुल जाते हैं और सभी मॉंस्टर बाहर निकलाते हैं और सभी को मार डालते हैं मॉंस्टर साइंटिस्ट के रूम के अंदर भी घुच जाते हैं और हिन्री को मार डालते हैं सिटर सन अपनी चान बचा कर वहां से भागता है तब ही डैना उसके पेट में चाको गुसा देती है और उसे मार डालती है इसके बाद वो डैना और मॉटी बेस्मेंट में और नीचे चले आते हैं वहां पहुंचकर वो दिवार पर पांच लोगों की मानौ आकरतियों को सब्सक्राइब करते हैं उन्हें हर साल पांच अलग लग परस्नालिटी के लोगों की कुर्वानी चाहिए होती है इसलिए दुनिया भर के कई देशों में यह प्रोजेक्ट चला था जिससे राच्चसों की देवता को उनकी कुर्वानी मिल सके वह मार्टी और डैना को समझ मौनस्टर जाता है और ब कई धन की को देता है मार्टी और घंटो उटाकर उस वुल्फ को मार देता है मार्टी और रह पर ढ़्यम्रitive जाइना ऑ जाती है और केंप लीडर के सर में पुलाडेग कुशा देती है अजहां पर राचसों के देफता रहते थे मार्डी और डैना को लग रहा था कि अब सब कुछ ठीक हो गया है वो दोनों रिलेक्स होकर सेक्रिट पीते हैं तब ही जमीन के नीचे एक ब्लास्ट होता है और बेस केम की जमीन से एक ब्लास्ट होता है